विद्यार्थियों, आज के वीडियो में हम बीए प्रथम वर्ष के द्वितीय प्रश्न पत्र भारतीय संस्कृति के मूल आधार के प्रारंभ में सभ्यता एवं संस्कृति के विषय में अध्ययन करेंगे। सभ्यता और संस्कृति में महत्वपूर्ण विभेदन है। सत्यकेतु विद्यालंकार के अनुसार सभ्यता प्रकृति द्वारा प्रदत्त पदार्थों, तथ्यों और शक्तियों का उपयोग कर मनुष्य ने भौतिक क्षेत्र में जो असाधारण उन्नति की है, उसको हम सभ्यता सिविलाइजेशन कहते हैं। और मनुष्य अपनी बुद्धि का प्रयोग कर विचार एवं कर्म क्षेत्र में जो सृजन करता है, उसी को संस्कृति या कल्चर कहते हैं। संस्कृति की विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने तरीके से, अपने अपने ढंग से परिभाषाएँ दी है। प्रोफेसर रस्तोगी के अनुसार संस्कृति का अर्थ व्यक्ति का, व्यक्ति के साथ, व्यक्ति का समूह के साथ समाज में सीखा हुआ व्यवहार है। इसी तरह ई बी टेलर के अनुसार संस्कृति उन सभी वस्तुओं का समूह है जिनमें ज्ञान, धार्मिक विश्वास, कला, नैतिकता, कानून, रिवाज व अन्य वे सब योग्यताएँ शामिल हैं जिन्हें कोई मनुष्य समाज का सदस्य होने के नाते सीखता है। डॉक्टर वर्मा के अनुसार माता-पिता और उनके बच्चों से मिलकर परिवार की रचना होती है। प्रत्येक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के प्रति जो व्यवहार होता है उसे हम संस्कृति कहते हैं। एम एल विद्यार्थी ने भी अपने तरीके से संस्कृति को समझाने का प्रयास किया है।
इसी तरह जो मूल बात यह है कि सभ्यता और संस्कृति में अंतर क्या है। संस्कृति का मूल्यांकन किसी भी रूप में संभव नहीं है। संस्कृति का मूल उद्गम हमारे सुसंस्कृत विचारों का परिणाम है। प्रत्येक संस्कृति का अपना मूल्य होता है। सभ्यता का अच्छा या बुरा होना उसकी संस्कृति पर आधारित होता है। विभिन्न विद्वानों के अपने अपने मत हैं और सभ्यता का कोई स्वतंत्र मूल्य नहीं होता है, केवल उसकी उपयोगिता स्वतंत्र हो सकती है। घड़ी, पेन, टेबल, रेल, हवाई जहाज़ और रेडियो हमारी संस्कृति के नहीं अपितु सभ्यता के प्रतीक हैं। इन वस्तुओं की उपयोगिता के साथ ही इनके मूल्य का भी अंत हो जाता है। किसी भी वस्तु की उपयोगिता नहीं होने के पश्चात उसे सभ्यता की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता है। इसके विपरीत संस्कृति की उपयोगिता के दृष्टिकोण से नहीं तोला जा सकता। वह वंश परंपरा से प्रारंभ होकर सामाजिक परंपरा तक पहुंचती है। संस्कृति और एवं सभ्यता की तुलना, संस्कृति एवं सभ्यता की तुलना निम्नलिखित आधारों पर की जा सकती है, जिससे दोनों के अंतर को स्पष्ट किया जा सकता है। सभ्यता किसी लक्ष्य की प्राप्ति का साधन मात्र है, जबकि संस्कृति स्वयं में साध्य है। सभ्यता का मूल्यांकन अनुकूलता एवं प्रतिकूलता के आधार पर किया जा सकता है, जबकि संस्कृति का ऐसा कोई सिद्धांत लागू नहीं होता है। सभ्यता का विकास निरंतर होता रहता है, इसके विपरीत संस्कृति का कभी विकास होता है तो कभी पतन। लेकिन ये जो है वो सही भी नहीं है, क्योंकि सभ्यताएँ जैसे हम देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता थी तो वो किसी ज़माने में अपनी उन्नति की पराकाष्ठा पे थी और बाद में उसका पतन हो गया। तो निर्माण और विनाश ये प्रकृति की प्रवृत्ति है, मूल प्रवृत्ति है, चाहे इसमें सभ्यता हो और संस्कृति का हो। सभ्यता बाहरी वस्तु है, जबकि संस्कृति का रूप आंतरिक होता है। सभ्यता का विस्तार तीव्र गति से, जबकि संस्कृति का विस्तार धीमी गति से होता है। सभ्यता विश्वव्यापी रूप धारण करके अनेक प्रकार की संस्कृतियों का रूप धारण कर सकती है, जबकि संस्कृति अलग होते हुए भी एक दूसरे को प्रभावित करती है। उच्च कोटि की सभ्यता निम्न कोटि की सभ्यता पर अपना प्रभाव जमा लेती है, जबकि संस्कृति प्रत्येक देश की भिन्न भिन्न होती है। सभ्यता के साधनों की खोज बुद्धि एवं श्रम का प्रतिफल है, जबकि संस्कृति पर यह बात लागू नहीं होती है। अब भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति की जो विशेषताएँ हैं उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। भारतीय संस्कृति के बारे में कहा जाता है कि ये अतिशयोक्ति भी हो सकती है कि यूना मिस्र रोमा सब मिट गए जहाँ से, कुछ बात है ऐसी गस्ती मिटती नहीं हमारी। ये हम हमारी संस्कृति की प्रशंसा के रूप में कह रहे हैं। दूसरे विद्वान, प्रत्येक विद्वान क्षेत्र के हिसाब से अपने अपनी सभ्यता और संस्कृति की प्रशंसा करते हैं। हम हमारी सभ्यता संस्कृति को महान मानते हैं। अगर हम भारतीय संस्कृति की विशेषता में देखें तो पहले आता है प्राचीनता। भारतीय संस्कृति की पहली विशेषता क्या है कि यह प्राचीन है और जितनी भी सभ्यताएँ पनपी है प्राचीन काल में, वो सभी अपने आप में प्राचीन है। जैसे चीन है, चीन सभ्यता प्राचीन है, मेसोपोटामिया है, सुमेर है, यूनान है। तो भारतीय विद्वान ये मानते हैं कि प्राचीनता हमारी संस्कृति की अपनी विशेषता है। इसी तरह दूसरा है वर्णाश्रम। अगर हम मोटे तौर पर देखें तो इसे हम भारतीय संस्कृति की बजाय इसे हम हिंदू संस्कृति कह सकते हैं, क्योंकि इसमें जो हमें विशेषताएँ मिलती है, जैसे हमने भी प्राचीनता की बात की तो जो हमें ग्रंथ मिलते हैं इसके अंदर जिन्हें पढ़ लिया गया है, उसका संबंध किससे है? उसका संबंध वैदिक से है या हिंदू से है या ब्राह्मण सभ्यता से है। इसी तरह जो दूसरी विशेषता है वर्णाश्रम, ये भी वैदिक सभ्यता का परिचायक है या ब्राह्मण सभ्यता की परिचायक है या ब्राह्मण धर्म की परिचायक है, जिसमें हमें चार वर्ण मिलते हैं चयन के आधार पे। प्रारंभ में जिन्होंने जिसका चयन किया वो उसका वर्ण हो गया और बाद में उत्तर वैदिक काल में आते आते उसका आधार जो है वो वर्ण समाप्त हो गया, चयन समाप्त हो गया और जन्म हो गया, जाति आ गई, गोत्र आ गया। आश्रम व्यवस्था ये भी हिंदू संस्कृति है, हिंदू मेथोडोलॉजी है, विश्वास है कि चार जो हमारे आश्रम हैं। तो इसे हम भारतीय संस्कृति न कह के हिंदू संस्कृति या वैदिक संस्कृति या ब्राह्मण संस्कृति कह सकते हैं, क्योंकि इन्होंने उसको स्थापित करने का प्रयास किया। लेकिन ये चीज़ें जो है वो केवल और केवल आदर्श स्थिति में स्थापित थी कि ऐसा होगा, ऐसा होना चाहिए, लेकिन वास्तविकता में ये चीज़ें नहीं थी। ये कल्पना की गई कि सौ साल का जीवन है, ब्रह्मचर्य है, गृहस्थ है, वानप्रस्थ है, संन्यास है, लेकिन ऐसा वास्तविकता पे या वास्तविक धरातल पे इन सब चीज़ों का पालन नहीं किया जाता था। और ये भी एक पर्टिकुलर वर्ण के लिए थी, पर्टिकुलर जाति के लिए थी। तो हम इसे भारतीय संस्कृति न कहकर हिंदू संस्कृति या ब्राह्मण संस्कृति या वैदिक संस्कृति कहते हैं। इसी तरह इसके अंदर जो जाति व्यवस्था आ गई, गोत्र व्यवस्था आ गई, तो वो भी इस हिंदू संस्कृति की विशेषता है। ये उसकी अपनी पर्टिकुलर इसी में ही है और हमें कहीं पर ये चीज़ें नहीं मिलती है। अब तीसरा आता है कि विविध संप्रदायों के प्रति सहिष्णुता। तो विविध संप्रदायों के प्रति सहिष्णुता और सम्मान का भाव भारतीय संस्कृति या तथाकथित जो भारतीय संस्कृति है उसका ये अंग रहा है। यदि कोई अपने संप्रदाय की भक्ति में आकर इस विचार से कि मेरे संप्रदाय का गौरव बढ़े, अपने संप्रदाय की प्रशंसा करता है एवं दूसरे संप्रदाय की निंदा करता है, वह वास्तव में अपने संप्रदाय को पूरी तरह क्षति पहुंचाता है। इस तरह ये भी एक विशेषता बताई गई है। इसी तरह ग्रहणशीलता है कि जो है वो जो है भारतीय संस्कृति में या हिंदू संस्कृति में ग्रहणशीलता है, सभी को इन्होंने अपना लिया, चाहे जितने भी आक्रमणकारी आए तो वो यहाँ पे रच बस गए। लेकिन ये हमें चीज़ यूरोपियंस में देखने को नहीं मिलती है। यूरोपियंस को हमने अपना लिया, यूरोपीय संस्कृति को, यूरोपीय सभ्यता को हमने अपना लिया, हमने उन, उन्हें अपनाया, वो हमें नहीं अपना पाए और हम उन्हें अपना लिया। बाकी जो है विदेशी आक्रमणकारी वो यहाँ पे घुल मिल गए, लेकिन क्योंकि वो ज़्यादा प्राचीन है, बजाय यूरोपियन से वो पहले आए थे तो ज़्यादा वो घुल मिल गए।
सर्वांगीणता, ये भी इसकी एक विशेषता है। संचारणशीलता, ये भी भारतीय संस्कृति की विशेषता है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो जिसे हम भारतीय संस्कृति कह रहे हैं तो ये एक वैदिक संस्कृति थी, क्योंकि भारतीय संस्कृति में जो हम पढ़ रहे हैं वो केवल हम वैदिक सभ्यता, वैदिक संस्कृति या हिंदू सभ्यता या ब्राह्मण सभ्यता संस्कृति को पढ़ते हैं। बाकी हम इस्लाम का उदय हुआ, इस्लाम का प्रसार हुआ भारत में, वो हम उस कहीं नहीं पढ़ रहे हैं। ईसाई धर्म का प्रसार हुआ, वो हम कहीं नहीं पढ़ रहे हैं। और केवल और केवल जो जो हमारा जो दृष्टिकोण है वो धर्म पे आधारित है, जाति पे आधारित है, वर्ण व्यवस्था पे आधारित है, पुरुषार्थ पे आधारित है, आश्रम व्यवस्था पे आधारित है। तो ये सब चीज़ें किसकी है? ये सारी चीज़ें ब्राह्मण सभ्यता संस्कृति से है। अगर हम पूरा बात करें भारत में तो हमें बाकी के जितने भी धर्म हैं उनको भी शामिल करना चाहिए, लेकिन हम ऐसा नहीं कर रहे हैं। इसीलिए इसे हम भारतीय संस्कृति सभ्यता न कहकर अगर हिंदू संस्कृति और सभ्यता या ब्राह्मण संस्कृति या सभ्यता या वैदिक सभ्यता या संस्कृति नाम दें तो ज़्यादा उचित होगा।